नमस्कार, मैं दीपक स्वागत करता हूं आपका GYAN LEARNERS पर। और आज हम इस वीडियो में देखेंगे CLASS-9 MATHS में जो आपका चैप्टर नंबर 4 चल रहा है, linear equation in two variables. ठीक है, लीनियर इक्वेशन टू वेरिएबल में आज हम देखेंगे solution of a linear equation, कि मतलब जो लीनियर इक्वेशन होती है उनका सॉल्यूशन कैसे किया जाता है। इससे पहले मैं आपको एक्सरसाइज 4.1 और उससे रिलेटेड जो बेसिक कंसेप्ट का वीडियो था वो पहले ही प्रोवाइड करवा चुका हूं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो प्लीज आपसे रिक्वेस्ट है वो वीडियो जरूर देख लें। ठीक है, एंड आई होप स्टूडेंट आपको हमारी सारी वीडियो पसंद आ रहा है। अगर पसंद आ रहा है तो प्लीज चैनल को जरूर Subscribe करें और share और लाइक करना मत भूलिएगा। चलिए तो शुरू करते हैं solution of a linear equation. तो मैंने देखिए आपको लीनियर इक्वेशन मैंने कहा एक, एक तो होती है linear equation in one variable. ठीक है, वन वेरिएबल मतलब जैसे कि आपके पास सिंपल सा एक इक्वेशन है x plus two equal to zero, या आप बोल सकते हो क्या वाई प्लस कुछ भी बोल दीजिए फाइव इक्वल टू नाइन, इस तरह का आपके पास मान लीजिए ये लीनियर इक्वेशन है। ये अभी वन वेरिएबल में, मतलब इसमें ये एक इक्वेशन है लीनियर, इसमें वेरिएबल कौन है, एक्स है, इसलिए इसको वन वेरिएबल बोलते हैं। और लीनियर इसलिए बोलते हैं क्योंकि इसमें जो वेरिएबल की पावर यानी कि डिग्री है वो वन है। कितनी है, वन। इसमें भी देखिए ये इक्वेशन है, इसमें भी वेरिएबल केवल y है, ध्यान रखना y है और इसकी पावर कितनी है, वन है, इसलिए इसको लीनियर बोलते हैं। ठीक है, और वन वेरिएबल क्यों, क्योंकि एक ही वेरिएबल यूज हुआ, यहाँ पे y और यहाँ पे x। तो अगर मैं इनको बोलूं कि इनको कैसे सॉल्व करेंगे, ठीक है, how to solve linear equation in one variable, तो आप सिंपल सी बात है x का वैल्यू 2 को उधर ले जाओगे माइनस टू कर दोगे, सिंपल। ठीक है, तो ये इसका क्या हो गया, सॉल्यूशन हो गया। And this is a unique solution. इसको कैसे सॉल्यूशन बोलोगे आप, यूनिक सॉल्यूशन। ध्यान रखना ये होता है आपका यूनिक सॉल्यूशन, या इसको ऐसे ही बोल सकते हैं one and only one solution. ठीक है, यूनिक मतलब x की वैल्यू माइनस टू ही होगी इस, इसमें, बाकी कुछ भी नहीं हो सकती है। तो that is a unique solution. और क्या बोल सकते हो, one and only one solution लिख लीजिए। ठीक है, one and only one solution. इस कंडीशन में आपका एक ही सॉल्यूशन होगा, यानी कि कोई दूसरा सॉल्यूशन नहीं हो सकता। ऐसे अगर मैं यहां पे बोलूं वेरिएबल y है तो y इक्वल टू कितना हो जाएगा, 9, और 5 उधर गया माइनस हो जाएगा, दैट इज आपका 4 हो गया। तो यानी कि y की वैल्यू 4 ही होगी इसमें, इसके अलावा कुछ नहीं हो सकता है। ये तो हो गया आपका वन वेरिएबल वाला। कौन सा हो गया, वन वेरिएबल वाला। डन है बात। तो वन वेरिएबल को कैसे सॉल्व करते हैं वो मैंने बताया। तो यहाँ पे तो यूनिक सॉल्यूशन होता है, यानी कि फिक्स सॉल्यूशन होता है। बट लेकिन अगर हमारे पास कैसा हो, linear equation in two variable, यानी कि अगर हमारे पास टू वेरिएबल आ जाए जिसमें कि आपके पास क्या हो, एक्स एंड वाई मिक्स हो जाए। ठीक है, x and y just call, हमारे पास एक इक्वेशन मान लीजिए two x plus three y equal to twelve, this is example of two variables. ठीक है, linear equation in two variable. तो यहां पे क्या यूनिक सॉल्यूशन होगा, नहीं, यहां पे यूनिक सॉल्यूशन नहीं होता। यहां पे कैसा सॉल्यूशन होता है, इन्फिनिटली मैनी सॉल्यूशन। इस कंडीशन में क्या होता है आपका, इन्फिनिटली, ठीक है, मैनी सॉल्यूशन, मतलब बहुत सारे सॉल्यूशन हो सकते हैं, कोई फिक्स आंसर इसका नहीं है। देखिए ये लीनियर इक्वेशन है, आपको 100% पता है क्यों लीनियर इक्वेशन है, क्योंकि जो वेरिएबल है x, इनमें पावर वन है, और टू वेरिएबल इसलिए बोलते हैं क्योंकि x और y यूज हुआ है। अब यहाँ पे हम कह रहे हैं इन्फिनिटली मैनी सॉल्यूशन क्यों होगा, देखिए यहाँ पे आप x का वैल्यू कुछ भी रखो, आप जीरो रखो, वन रखो, टू रखो, y का कुछ ना कुछ वैल्यू आपको मिलता रहेगा, ठीक है, y का वैल्यू कुछ ना कुछ आपको मिलता रहेगा। इट मीन्स यहां पर बहुत सारे सॉल्यूशन निकल सकते हैं भाई। मान लीजिए किसी ने सोचा कि x का वैल्यू अगर मैं जीरो पुट करता हूं इस इक्वेशन में तो two into zero plus three y equal to twelve, तो ये जीरो हो गया, टू इंटू जीरो कितना होता है जीरो, तो three y equal to twelve आया, तो यहां से y का वैल्यू कितना आएगा twelve upon three, that is three four जा ट्वेल्व। तो आपका एक सॉल्यूशन क्या हो गया यहाँ पे, x का वैल्यू जीरो और y का वैल्यू क्या आया फोर। ध्यान रखना सॉल्यूशन ऐसा लिखते हैं इस समय, पहले x आता है फिर y, तो this is the solution of this linear equation. तो इसका सॉल्यूशन क्या होगा जीरो फोर होगा। अब किसी ने कहा कि भाई मैं y की जगह x की जगह कुछ और रख लेता हूं, मान लीजिए किसी ने कहा कि मैं वन रख रहा हूं x की जगह, ठीक है, तो रख दीजिए x जगह यहाँ पे वन, टू वन जा two, three y equal to twelve, ठीक है, बात आ रही समझ में, तो three y equal to twelve, two one जा टू, टू माइनस गया कितना बचा टेन, तो y का वैल्यू यहाँ पे आ रहा है आपका टेन अपॉन थ्री, ये थ्री अपॉन में आ जाएगा, तो एक सॉल्यूशन ये भी हो गया कि वन रखा तो टेन अपॉन थ्री। ऐसी आप x की कुछ भी वैल्यू रख सकते हैं, कोई भी रियल नंबर आप लिख सकते हैं, ठीक है, जीरो वन माइनस में अपॉन में, ठीक है, कुछ भी रखिए, y की आपको कॉरस्पॉन्डिंग वैल्यू मिलती रहेगी। तो यानी कि बहुत सारे इसके सॉल्यूशन हो सकते हैं, ठीक है, कोई फिक्स आंसर नहीं है, जरूरी नहीं कि मैं x का वैल्यू रख रहा हूं, आप y के वैल्यू रखते रहिए, x का वैल्यू आता रहेगा। डन है बात। तो इस तरह के यहाँ पे इसको क्या बोलते हैं, इन्फिनिटली मैनी सॉल्यूशन। जैसे कि भाई मैंने कहा इस इक्वेशन में ये आपके पास two x plus three y है ना इक्वल टू ट्वेल्व, तो मैंने कहा आप यहाँ पे x की जगह क्या पुट कर दो थ्री और y की जगह टू पुट कर दो, ठीक है। देखते हैं यहाँ पे ये सॉल्यूशन बनता है कि नहीं, ऐसे भी कर सकते हैं हम, मतलब x और y डायरेक्ट रख के, देखिए टू एक्स जगह मैंने थ्री रखा और y की जगह टू रखा, टू थ्री जा सिक्स प्लस थ्री टू जा सिक्स, सिक्स सिक्स कितना आ गया ट्वेल्व, तो देखिए ट्वेल्व बिल्कुल सही आ रहा, तो इसका मतलब थ्री टू क्या है, इसका सॉल्यूशन है, that is a ordered pair. इसको क्या बोल, बोलेंगे आप, ऑर्डर्ड पेयर बोलेंगे, x y, this is a solution. X का वैल्यू थ्री और वाई का वैल्यू टू आ रहा। ऐसी अगर मैं बोलूं यहां पर कि मैंने एक्स की जगह क्या रखा, मैंने कहा जीरो और वाई की जगह क्या रखा फोर, क्या ये इसका सॉल्यूशन है, तो चेक करते हैं इसको, इसका सॉल्यूशन है कि नहीं। तो देखिए टू इंटू एक्स जगह जीरो प्लस थ्री इंटू वाई की जगह फोर, यहाँ रख, यहाँ पे रखना, ध्यान रखना। अब देखिए ट्वेल्व आ रहा है कि नहीं आ रहा, अगर ट्वेल्व आ गया तो समझो सॉल्यूशन है, two into zero zero plus three four जा ट्वेल्व, ट्वेल्व प्लस जीरो करेंगे दैट इज ट्वेल्व, तो बिल्कुल इसका सॉल्यूशन है और होना भी चाहिए। देखिए मैंने x की जगह जीरो रखा था, y कितना आया था फोर, तो x का वैल्यू जीरो और y का value four, this is the solution zero four. समझ में आ गया। ऐसी आप बहुत सारे सॉल्यूशन बना सकते हो, ठीक है। अब ध्यान रखना कि अगर मान लीजिए मैंने रख दिया भाई फोर जीरो रख दिया, मतलब मैं बोल रहा हूँ एक्स की जगह मैं फोर रख रहा हूँ और वाई की जगह जीरो रख रहा हूँ। अभी तो मैंने क्या रखा था जीरो फोर, तो जीरो फोर में तो सॉल्यूशन आ रहा था, लेकिन क्या फोर जीरो में सॉल्यूशन आएगा? इसमें रखिए टू एक्स प्लस थ्री में, टू एक्स प्लस थ्री में रखिए ट्वेल्व आ रहा कि नहीं आ रहा, टू इंटू एक्स का value four plus three into y, y का वैल्यू कितना रखोगे जीरो, टू फोर जा कितना हो गया आपका eight, plus three into zero zero, this is eight. ये कितना आ रहा आपका एट आ रहा। जब आपने क्या रखा फोर जीरो रखा, ध्यान रखना आपने एक्स जगह फोर रखा, फोर टू जा एट हो गया आपका, जीरो रखा, थ्री इंटू जीरो जीरो हो गया, तो एट बचा। क्या एट ट्वेल्व आ गया? नहीं आया। This is not equal to twelve, मतलब ये ट्वेल्व के इक्वल नहीं आया है, ध्यान रखना बारह के इक्वल नहीं आया, तो इसलिए जो फोर जीरो है this is not a solution, ये इसका सॉल्यूशन नहीं है। डन है बात। तो सॉल्यूशन कब होगा कब नहीं होगा, जब आप लेफ्ट हैंड साइड में एक्स वाई का वैल्यू रखें और वो किसके इक्वल आ जाए, राइट हैंड साइड के इक्वल आ जाए। यार रखने का सबसे बढ़िया तरीका मैंने ये भी बता रखा, आपने एक्स की वैल्यू रखी है वाई की वैल्यू निकलते रहेंगे, या वाई की वैल्यू रखी है एक्स की वैल्यू निकलते रहेंगे, ठीक है। तो कुछ नहीं है, सीधा हम शुरू कर रहे हैं क्या, एक्सरसाइज 4.2 को शुरू करते हैं, ठीक है। आपका बड़ी अच्छी एक्सरसाइज है, देखते हैं क्या लिखा हुआ है। देखिए पहला क्वेश्चन पढ़िए आराम से कि which one of the following option is true, कि इनमें से कौन सा ऑप्शन क्या है ट्रू है एंड वाई और क्यों है। ध्यान दीजिए कि इनमें से कौन सा ऑप्शन ट्रू है एंड क्यों है, रीजन भी पूछ रहा है। तो ये देखिए y equal to three x plus y, आपके पास y इक्वल टू क्या है three x plus y, y equal to three x plus y, ये क्या है जी आपकी एक लीनियर इक्वेशन है इन टू वेरिएबल। देखिए x भी है और y भी है। लीनियर क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि x और y की जो पावर है, जो डिग्री है वो वन है। डन है बात, ठीक है। तो ये आपके पास एक लीनियर इक्वेशन है, इतना क्लियर है। तो इनमें से कौन सा ऑप्शन ट्रू है कि इस इक्वेशन के लिए क्या ट्रू होगा, अ यूनिक सॉल्यूशन, क्या एक फिक्स आंसर होगा, टू सॉल्यूशन, क्या दो सॉल्यूशन होंगे, या इन्फिनिटली मैनी सॉल्यूशन होगा। तो अभी बताया था आपको कि जो लीनियर इक्वेशन होती है इन टू वेरिएबल में उसके क्या होते हैं, इन्फिनिटली मैनी सॉल्यूशन, मतलब x की वैल्यू रखते जाओ y की वैल्यू निकलती रहेगी, या y की वैल्यू रखते जाओ x की वैल्यू निकलती रहेगी। तो कौन सा ऑप्शन सही है आपका, ये थर्ड वाला ऑप्शन सही है, इन्फिनिटली मैनी सॉल्यूशन। डन है बात। देखिए मैं आपको करके भी बताता हूं इसको बढ़िया करके, ठीक है, समझने की आप कोशिश करें, इसको मैं करके भी आपको बताता हूं कि मैं बोलना क्या चाह रहा हूं। देखिए पहला क्वेश्चन है ना, ठीक है, मैंने कहा भाई x की वैल्यू आप जीरो रखिए तो y का वैल्यू क्या आएगा, कुछ ना कुछ आएगा। देखिए y three into zero plus five, three into zero zero, बचा कितना फाइव, तो एक आंसर आ गया आपका x का जीरो और y का फाइव, तो दिस इज अ सॉल्यूशन, ठीक है। ऐसी x की जगह भाई मैंने कहा वन रखिए तो आपने वन रख दिया, three into one plus five, three one जा थ्री और प्लस फाइव दैट इज एट, तो आपका एक सॉल्यूशन वन और एट आ गया, x का वैल्यू वन और y का एट। अगर मैंने कहा जरूर नहीं कि सर पॉजिटिव वैल्यू रखनी है, नो, कुछ भी रख लो, नेगेटिव रख लो, माइनस वन रख लो, तो y equal to three into x जगह माइनस वन यहाँ रख रहा हूँ, ध्यान रखना, प्लस फाइव, ठीक है। आप चाहें तो y का वैल्यू रख दीजिए, x का वैल्यू निकालते रहिए, उल्टा भी कर सकते हैं, ठीक है। तो मेरे को क्योंकि y ऑलरेडी निकला हुआ दिख रहा है तो मैं x का वैल्यू पुट कर रहा हूँ। थ्री वन जा थ्री, माइनस का थ्री एंड प्लस फाइव, तो five minus three that is two. तो आपका सॉल्यूशन क्या आ गया यहाँ पे, x का माइनस वन रखा तो y का टू आ गया। तो ऐसे ही आप करते रहो, आप कुछ भी रख लो, टू रख लो, माइनस थ्री रख लो, माइनस फाइव रख लो, ठीक है, वन अपॉन टू रख लो, जो रखना आपने रखते रहो, y की आपको वैल्यू मिलती रहेंगी। आप खुद देखिए क्या वन आंसर आ रहा है, यानी कि यूनिक सॉल्यूशन है, one and only one solution है, नहीं है ना। टू सॉल्यूशन है, क्या दो सॉल्यूशन बोल सकता हूं मैं? नहीं। तो कितने सॉल्यूशन बोलूं? इन्फिनिटली मैनी सॉल्यूशन, यानी कि मैं इसके बहुत सारे आपको सॉल्यूशन बोल सकता हूं कि इसके बहुत सारे सॉल्यूशन है, कोई एक फिक्स आंसर नहीं है। डन है बात। चलिए तो अब अब मैं कर रहा हूं आपको, मैं बता देता हूं, दूसरा क्वेश्चन करते हैं, ठीक है। पहला तो बिल्कुल सिंपल था, दूसरा क्वेश्चन आप ध्यान से पढ़ें बढ़िया करके, ठीक है। आई होप आपको सारा समझ में आ रहा होगा। राइट फोर सॉल्यूशन, आपको फोर सॉल्यूशन लिखने हैं, फोर, चार सॉल्यूशन आपको लिखने हैं। जैसे मैंने लिखे ना अभी, अभी कितने सॉल्यूशन लिखे, वन टू थ्री। ऐसी मैं और भी तो निकाल सकता हूं भाई, जितने निकालने, इन्फिनिटली मैनी सॉल्यूशन, मतलब कोई गिनती ही नहीं है, ठीक है, अनकाउंटेबल। दो सॉल्यूशन निकाल लो, एक निकाल लो, तीन, four, five, six, seven, eight, nine, dot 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 dot, जितने आपको सॉल्यूशन निकालने हैं आप निकाल सकते हो, ठीक है। आई बात समझ में? तो हमको तो केवल फोर सॉल्यूशन, केवल चार ही सॉल्यूशन मांग रहा है for each of the following equation, इन हर एक इक्वेशन के लिए, ठीक है। तो दूसरे का फर्स्ट पार्ट क्या है, two x plus y equal to seven. देखिए ध्यान से, two x plus y equal to seven. तो दूसरे का मैं यही वाला पार्ट आपको नोट करके बता देता हूं, ठीक है। पहला तो हो गया ना, समझ में आ गया होगा, आई होप आपको समझ में। तो सेकंड का कितने पार्ट निकालने हैं, फोर सॉल्यूशन आपको बताने हैं each of the following linear equation, four solution आपको बताने हैं। तो पहला पार्ट क्या बोला मैंने, two x plus y equal to आप सेवन है, ठीक है। तो देखिए यहां पे आप कुछ भी वैल्यू रख दें, देखिए ये आपका जो आंसर है, आपका जो सॉल्यूशन है वो वेरी कर सकता है अकॉर्डिंग टू बुक, ठीक है। बुक में उसने अपने आंसर दिए हुए ना फोर सॉल्यूशन, ठीक है। अब वो तो रटने वाली बात है कि सर हम भी वही सॉल्यूशन निकालें, ठीक है, वो तो रटने वाली बात हो गई, क्योंकि भाई मैंने कहा इन्फिनिटी मैनी सॉल्यूशन है, कितने भी सॉल्यूशन हो सकते हैं। तो हो सकता है कि अब मुझे भाई याद तो है नहीं कि मैंने वहां पे एक्स का वैल्यू क्या लेना है, वाई का क्या निकलेगा, ठीक है। आप बात आई समझ में कि जो आपका आंसर शीट होगा पीछे बुक में दिया होगा वो वेरी कर सकता है, क्योंकि हो सकता है मैं कुछ कुछ और वैल्यू रख दूं, हो सकता है मैं वन रखूं, क्या पता उसने वन पे नहीं निकाला होगा, क्या पता उसने जीरो पे निकाल दिया होगा, क्या मैं फाइव पे निकालूं, हो सकता है उसने फाइव निकाला ही नहीं होगा, वो केवल जीरो वन माइनस वन और टू पे खत्म हो गया होगा, समझ रहे हैं। तो कुछ भी आप रखिए। तो सपोज करो, चलो पहले यहाँ पे सब्स्टिट्यूट कर दो, यानी कि x का या y का वैल्यू निकालो। तो सरल कौन पड़ रहा है, y का निकालना ज्यादा ही है, तो y का वैल्यू क्या आ रहा है, seven minus two x, two x को तो लिख गया माइनस, ये सबसे बढ़िया पहले ऐसे कर दीजिए। अब आप x की जगह चलिए, मैंने कहा जीरो पुट करो, ठीक है। तो Y minus seven into two into zero, तो टू इंटू जीरो कितना हुआ आपका, जीरो ही हुआ भाई, तो सेवन माइनस जीरो सेवन। तो आपका पहला सॉल्यूशन तो आ गया, ये फर्स्ट सॉल्यूशन हो गया, ठीक है, this is your first solution. बात आ रही समझ में? फर्स्ट सॉल्यूशन कैसे लिखते हैं, एक्स वाई, एक्स का वैल्यू जीरो और वाई का वैल्यू सेवन आ गया, डन है बात। मतलब अगर आप उल्टा भी कर सकते हैं क्रॉस चेक, एक्स की जगह जीरो यहां रखो और वाई की जगह सेवन यहां रखो, देखना आंसर सेवन ही आना चाहिए। मैं आपको हर तरीके से बताने की कोशिश कर रहा हूं। देखिए टू एक्स प्लस वाई ये है ना आपके पास, एक्स का वैल्यू क्या है जीरो और वाई का सेवन, रखो यहाँ पे एक्स की वैल्यू जीरो और वाई की value seven, two into zero zero plus seven seven, तो बिल्कुल सेवन सही आ रहा है। देखिए उल्टा भी आप क्रॉस चेक कर सकते हैं। तो this is your first solution, ठीक है। अब किसी ने सोचा मैं एक्स जगह क्या रख लेता हूँ, वन रख लेता हूँ, ठीक है, तो चलिए भाई वन रखिए, सेवन माइनस टू, एक्स जगह वन रखिए यहाँ पे वन, तो सेवन माइनस टू वन जा टू, तो seven minus two that is five. तो आपका this is your second solution, ठीक है। ये आपका कौन सा सॉल्यूशन हो गया, दूसरा सॉल्यूशन हो गया, ठीक है, कि आपने एक्स की वैल्यू वन रखी और रिजल्ट में वाई का वैल्यू फाइव आया, ठीक है। आप उल्टा भी कर सकते हैं, मैंने कहा आप यहाँ से एक्स का वैल्यू भी निकाल सकते हैं, मैंने वाई का निकाला ना, आप चाहें तो एक्स का निकाल सकते हैं, देन वाई की वैल्यू पुट करते रहिए और एक्स की निकलती रहेगी। लेकिन जब आप ऐसे लिखेंगे तो पहले एक्स लिखना पड़ेगा फिर वाई ही लिखना पड़ेगा। फिर किसी ने सोचा यार मैं एक्स जगह टू रख देता हूँ, ठीक है, तो y equal to seven minus two, x जगह क्या रख दो टू, तो सेवन माइनस टू टू जा four and this is your three. तो आपका ये हो गया थर्ड सॉल्यूशन। कौन सा सॉल्यूशन हो गया, थर्ड सॉल्यूशन आ गया, एक्स का वैल्यू टू और वाई का वैल्यू कितना रखा, थ्री रखा, ठीक है, यानी कि y का वैल्यू आपको रिजल्ट क्या मिला, थ्री मिला। फिर आपने सोचा यार क्यों ना मैं x जगह कुछ और भी लेता हूँ, माइनस में भी ले सकता है, ऐसा कुछ नहीं है, माइनस वन माइनस टू, ठीक है, तो x जगह फोर रख दिया मान लीजिए मैंने, ठीक है, तो रखिए सेवन माइनस यहाँ पे फोर रखना, टू इंटू फोर, तो आप देखेंगे फोर टू जा टू फोर जा एट हो गया, माइनस एट, ठीक है, तो seven minus eight that is minus one. तो आपका जो फोर्थ सॉल्यूशन आ गया, फोर्थ वाला सॉल्यूशन दैट इज एक्स की वैल्यू फोर और वाई की क्या आई आपकी माइनस वन, तो this is your fourth solution, ठीक है। तो और भी निकाल सकते हैं, और भी निकाल सकते हैं, अनकाउंटेबल माइनस में भी रख सकते हैं, minus one minus two minus three minus five dot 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 dot, plus में भी रख सकते हैं फाइव सिक्स सेवन एट, लेकिन केवल आपको फोर सॉल्यूशन बोल रहा है, ठीक है। तो आप लिख देंगे क्या कि hence there is four solution, ठीक है, हैंस आप बोलेंगे या सो जो भी आप बोलना चाहे, ठीक है, फोर सॉल्यूशन, चार जो सॉल्यूशन है वो क्या क्या हो गए, आर आपने पहला निकाला एक्स जगह क्या निकाला, देखिए आप ध्यान से देखिए जीरो सेवन, ठीक है, यानी कि आपने एक्स का वैल्यू जीरो रखा, वाई का सेवन आया। अगला आपने वन रखा था, देखिए वन रखा था, यस आपने वन रखा था, फिर क्या रिजल्ट मिला फाइव रिजल्ट आपको मिला। तो वन फाइव ऐसे मतलब आप लास्ट में कंक्लूजन लिख लिया। आपने अगला x का टू रखा तो y को आपको कितना मिला, थ्री मिला, और आपने अगला x का फोर रखा, y का वैल्यू माइनस वन मिला, आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। इस तरह से आपको वैल्यू मिली, टू रखा तो थ्री, फोर रखा तो माइनस फाइव। तो ये तो हो गई आपके अकॉर्डिंग टू आंसर शीट, हो सकता है आपके मिल जाए, या मैंने कहा कुछ और भी अगर कोई बच्चा सपोज करो माइनस वन रखा तो हो सकता है आंसर में माइनस वन ना रखा हो एक्स का वैल्यू, ठीक है। तो इसीलिए बोल रहा हूँ वेरी कर सकता है, इसलिए आप कंफ्यूज ना हो कि हमने गलत कर दिया सर, हमारे आंसर तो आ ही नहीं रहे, ठीक है। तो ऐसा नहीं बोलेंगे, ठीक है आप लोग। चलिए बढ़ते हम नेक्स्ट क्वेश्चन की, और देखिए आपका सेकंड पार्ट ये देखिए pi x plus y equal to nine. तो सेकंड पार्ट करते हैं, बहुत अच्छा है, pi x plus y equal to nine पे, ठीक है। इस पे इसको चेक करते हैं कि क्या आता है और क्या नहीं आता है, ठीक है। तो सबसे पहले x का निकाल लो या y का, तो किसका सरल लग रहा है आपको, x का कि y का? तो मुझे y का अच्छा लग रहा है। देखिए y इक्वल टू डायरेक्ट हो जाएगा नाइन माइनस पाई एक्स, देखिए पाई और x। तो देखिए आप वैल्यू तो कुछ भी रख सकते हैं, मैंने कहा कुछ भी रखना नहीं है, आप चाहे तो x का वैल्यू डायरेक्ट क्या रख दे, पहले जीरो रख दे, चलो भाई जीरो ही रख देते हैं, ठीक है। y equal to nine minus pi into x का जीरो, तो पाई इंटू जीरो कितना हुआ जी, जीरो ही हुआ ना, तो nine minus zero that is आपका कितना आ गया, नाइन आ गया। तो आपका पहला सॉल्यूशन हो गया, फर्स्ट जो सॉल्यूशन है x का वैल्यू आपने जीरो रखा और y का वैल्यू क्या आया, नाइन आया, तो this is your first solution, done है बात। अगला आपने कहा चलिए भाई वन ही रख देता हूं मैं, वन रख देता हूं, ठीक है। तो आपने देखा y equal to nine minus pi और x का वन, ठीक है। तो पाई वन जब पाई होगा तो नाइन माइनस पाई ही रखेंगे, क्योंकि पाई का वैल्यू ट्वेंटी टू अपॉन सेवन मत रखिए, ऐसे ही छोड़ दीजिए, ठीक है। तो आपका this is your second solution, आप लिख दीजिए सेकंड सॉल्यूशन x का वन और y का वैल्यू आ गया नाइन माइनस पाई, भाई क्लियर है सेकंड सॉल्यूशन, ठीक है। चलिए आपने सोचा x जगह सारा माइनस वन भी रख सकते क्या, ठीक है, कुछ भी रख लो, बोलता रहा हूं मैं, कुछ भी रख दो, ठीक है। आंसर वेरी कर सकते हैं फिर आपके आंसर शीट के अकॉर्डिंग, ठीक है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। नाइन माइनस पाई और x जगह क्या रखेंगे जी, माइनस वन, इंटू में ध्यान रखना, ठीक है। स्टूडेंट इंटू नहीं लगाते हैं फिर कंफ्यूज होते हैं, डन है बात। तो nine minus minus plus pi one जा पाई, ऐसी छोड़ दो जी। तो आपका थर्ड सॉल्यूशन हो गया, क्या थर्ड सॉल्यूशन आ गया, x का वैल्यू माइनस वन और y का वैल्यू क्या आ गया, नाइन प्लस पाई आपका आ गया, डन है बात। फिर कुछ भी सोच लो आप, टू रख लो, माइनस टू थ्री कुछ भी रख दो, ठीक है। आपने सोचा x का यार क्यों ना मैं नाइन अपॉन पाई रख दूं, नाइन अपॉन पाई भी रखा जा सकता है कुछ भी। देखिए इसको रखने का रीजन ये भी है कि पाई x की जगह क्या रखेंगे, नाइन अपॉन पाई रखेंगे, ठीक है। x जगह क्या रखेंगे, नाइन अपॉन पाई रखेंगे, तो पाई से पाई क्या हो गया, कैंसिल, तो nine minus nine that is zero आपका हो गया, ठीक है। तो आपका this is your fourth solution, क्या x की जगह नाइन अपॉन पाई और y का वैल्यू आपको जीरो मिला रिजल्ट, ठीक है जी। तो ये आपके फोर सॉल्यूशन हो गए। अगर आपको फिफ्थ पूछेगा तो आप और भी निकाल सकते हैं, सिक्स पूछेगा, एट्थ सॉल्यूशन, टेंथ सॉल्यूशन, जितने पूछेगा आप निकाल सकते हैं, कुछ भी रख लो x की वैल्यू। तो आपके फोर सॉल्यूशन हो गए, फोर सॉल्यूशन are so करके आप या हेंस करके जो भी लिखेंगे, फोर सॉल्यूशंस आर, आप उनको कंक्लूजन टाइप का लिख दें कि पहला सॉल्यूशन आपका आया zero nine, this is your zero nine, यानी कि आपने x के वैल्यू जीरो रखी और y का क्या आ गया, नाइन आ गया, ठीक है जी। फिर आपने x का वैल्यू यहाँ पे कॉमा कर दीजिए, फिर आपने x का वैल्यू वन रखा, देखिए वन रखा, यहाँ पे आपका क्या है नाइन माइनस पाई आ गया y का वैल्यू। तो पहले x फिर y, आपने x का वैल्यू क्या रखा, फिर माइनस का वन रखा, देखिए माइनस का वन रखा, आपका y का वैल्यू क्या आया नाइन प्लस पाई निकल कर आए, देखिए यहाँ पे आपको दिख रहा है। और आपने अगला सॉल्यूशन है x जगह आपने नाइन अपॉन पाई रखा तो आपका y का वैल्यू क्या निकल के आया जी, जीरो निकल के आया। डन है बात। तो अब कंफ्यूज इसलिए भी मत होना, इनको आगे पीछे भी कर सकता, मतलब इसको आगे इसको पीछे, इसको आगे रख सकते हैं, इसको पीछे, मतलब हेर फेर हो सकता है। ऐसे नहीं कि सर इसी सीरियल में नहीं आ रहे हैं, आंसर में तो पहले ये दिया हुआ है फिर ये, भाई आगे पीछे कर लो, वही तो बोल रहा हूँ, कुछ फिक्स आंसर नहीं है, ठीक है। तो ये इसका फोर्थ सॉल्यूशन हो गया, डन है बात। चलिए इसका कौन सा पार्ट करेंगे आप, थर्ड पार्ट रह गया, ठीक है, इसका थर्ड पार्ट रह गया, that is a last part. देखिए x equal to four y, ध्यान से देखिए x equal to four y, ये हम थर्ड पार्ट इसका कर रहे हैं, बढ़िया करके करेंगे x equal to four y. अब देखिए सर, अब अब यहाँ पे आप बोलोगे कि सर हम यहाँ पे x का वैल्यू निकाले कि y का वैल्यू, ठीक है। आपको दिख रहा है कि यहाँ पे क्या दिख रहा है आपको, टोटली x का वैल्यू ऑलरेडी निकल के दिया हुआ है, तो आपको y का वैल्यू इसमें निकालने की जरूरत नहीं है, सीधा आप x का ही वैल्यू यहां से उठा लें, ठीक है। x equal to four y बिल्कुल सही दे रखा है, धन्यवाद। तो यहाँ पे आप क्या रखिए, y का वैल्यू रख दीजिए सीधा सीधा, किसका वैल्यू रख दीजिए, y का, धन्यवाद। X का भी रख सकते हैं भैया, अगर आप y निकालोगे ना तो y इक्वल टू कितना होगा, फोर कहाँ जाएगा अपॉन में x अपॉन फोर, ऐसे भी कर सकते हैं। या सीधा मैंने कहा x equal to four y तो y का रख लो, बात क्या दिक्कत है, y का वैल्यू आपने जीरो रखा तो x का क्या आएगा, four into zero, that is four into zero zero. तो आपका सॉल्यूशन क्या हो गया, this is your first solution. First solution क्या हो गया, x का वैल्यू जीरो और y का जीरो। ऐसे भी हो सकता है कि y का रखा जाए और x के निकलते रहेंगे, ठीक है जी। इसलिए आप कंफ्यूज बिल्कुल भी ना हो। आपने y का वैल्यू आपने वन रखा, सपोज करो x equal to four into one, four into one, तो फोर वन जा फोर, तो this is your second solution. Second क्या आ गया, x का वैल्यू फोर रखा और y का कितना आ गया जी, वन आ गया आपका, ठीक है। तो ध्यान रखना पहले x होगा फिर y। आप यहाँ आप y को रख लो पहले या x को रख लो, उससे कोई फर्क नहीं है। लेकिन जब आप ऐसे लिखेंगे ऑर्डर पेयर, इसको क्या बोलेंगे, ऑर्डर पेयर। ऑर्डर मतलब एक ऑर्डर में लिखेंगे पहले x और फिर y, और पेयर मतलब जोड़ा है, देखिए दो है ना, इसलिए ऑर्डर पेयर बोलेंगे इसे, क्या बोलेंगे, ऑर्डर पेयर। डन है बात। अगला सॉल्यूशन क्या कि आपने कहा सर मैं x की वैल्यू क्या रख दूं, x की वैल्यू सॉरी y की वैल्यू क्या मैं माइनस वन रख सकता हूँ, यस ऑफकोर्स आप रख सकते हो। फोर इंटू एक्स की y की वैल्यू क्या रखा, माइनस वन, ठीक है। आप चाहे तो ऐसे में निकाल लो या ऐसे में निकाल लो, बात एक ही है। फोर वन जा four, that is minus four, तो आपका this is your third solution. Third solution क्या आ गया, x का वैल्यू माइनस फोर, y का वैल्यू माइनस वन, ठीक है, ये आपका सॉल्यूशन आ गया। डन है बात यहाँ तक। अगला देखिए, आप समझ में आ रहा होगा आई होप कि मैं बातें क्या कर रहा हूँ। आ, आपने सोचा कि यार मैं y का वैल्यू क्या रैशनल नंबर भी रख सकता हूँ, यस आप रख सकते हैं। वन अपॉन टू रख के देखिए, X equal to four into y की जगह क्या रखेंगे आप, वन अपॉन टू, ठीक है, टू टू जा फोर, टू वन जा टू, दिस इज टू। तो आपका फोर्थ सॉल्यूशन आ गया कितना जी, आपने x के वैल्यू टू रखा और y की वैल्यू वन अपॉन टू निकल कर आपकी आ गई, ठीक है। तो हो गए फोर्थ सॉल्यूशन, कोई फिक्स वाली बात नहीं, आप चाहे तो कुछ और भी रख सकते हैं, ध्यान रखना आंसर वेरी कर जाए कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो क्योंकि इन्फिनिटली मैनी सॉल्यूशन होते हैं भाई, ठीक है, तो आप बोलेंगे सो फोर सॉल्यूशन, ठीक है, जो फोर सॉल्यूशन होंगे वो क्या होंगे, आर पहला ये that is zero zero, x zero y भी जीरो, यानी कि वाई जीरो रखा तो एक्स भी जीरो आया, तो पहले एक्स जीरो वाई जीरो, फिर एक्स का वैल्यू कितना आया फोर, कब, जब आपने वाई का वैल्यू वन रखा, देखिए वन रखा तो फोर आया, तो four one, that is x and y, ठीक है। अगला यहाँ पे y का वैल्यू माइनस वन रखा और x का वैल्यू माइनस फोर, तो minus four minus one, minus four and minus one आपका आ गया। अगला देखिए आप ये रखा x की वैल्यू क्या रखी टू और y की वैल्यू क्या आई आपकी वन बाई टू आ गई, डन है बात। तो वन टू थ्री फोर, तो ये आपके कितने सॉल्यूशन हो गए, फोर सॉल्यूशन हो गए, डन है बात। तो मैंने इस वीडियो में आपको कितने क्वेश्चन बताए, थोड़ा बहुत मतलब बेसिक बताया इस एक्सरसाइज 4.2 का मैंने आपको बेसिक बताया, प्लस आपको मैंने कुछ 4.2 एक्सरसाइज के क्या बताए, कुछ एक दो दो क्वेश्चन बताए, और इसमें टोटल मिला के अभी फोर क्वेश्चन है, तो थर्ड और फोर्थ हम दूसरी वीडियो में लेंगे। तो आई होप आपको पूरी वीडियो पसंद आएगी। Thank you so much for watching this video.